सो, दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि bank of India के mobile banking से आप किसी को भी बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा transfer करना चाहते हैं तो दोस्तों कैसे कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों bank of India के mobile banking से आप बेनिफिशरी ऐड करके किसी को भी पैसा transfer करना चाहते हैं तो दोस्तों कैसे कर सकते हैं, मैं आपको इस video में complete process step by step करके बताने वाला हूं कि कैसे आप बेनिफिशरी ऐड करके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा transfer कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ी बात आती है कि कितना लिमिट आप यहाँ पर सेट करेंगे जिससे आप पैसा transfer कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसे करेंगे मैं आपको इस video में बताऊंगा, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों bank of India के mobile banking से पैसा transfer करने के लिए bank of India के mobile banking को ओपन कर लेना है। जैसा कि दोस्तों मैं यहाँ पर ओपन पे क्लिक कर देता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको कस्टमर आईडी डाल देना है, उसके बाद लॉगिन पिन आपको डाल देना है जो सिक्स डिजिट का होता है। उसके बाद दोस्तों आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, तो लॉगिन के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर अपना कस्टमर आईडी और दोस्तों लॉगिन पिन यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद लॉगिन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे मैं कस्टमर आईडी लॉगिन पिन डालकर लॉगिन पे मैंने क्लिक किया। अब दोस्तों यहाँ पर bank of India का mobile banking में मैं लॉगिन हो चुका हूँ। लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब दोस्तों किसी को भी बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा transfer करना चाहते हैं बेनिफिशरी ऐड कर कर, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बेनिफिशरी मैनेजमेंट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस बेनिफिशरी मैनेजमेंट के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बेनिफिशरी मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों बेनिफिशरी मैनेजमेंट पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब नीचे में देखिए प्लस का आइकन दिखाई देगा, तो सिंपली इस प्लस के आइकन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए नीचे में प्लस का आइकन है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे सबसे पहले आपको पेमेंट मोड आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, तो सेलेक्ट पेमेंट मोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पे आपको I am P S वाला सेलेक्ट करना पड़ेगा। चलिए मैं यहाँ पर पेमेंट मोड पे मैं सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए फोर्थ ऑप्शन में यहाँ पे दिखाई दे रहा है I M P S account number plus I F S C code, तो इस ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे में देखिए ओके का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ओके पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब दोस्तों अपने बेनिफिशरी का नाम डालना है, जिसको भी पैसा transfer कर रहे हैं उसका नाम डालना है, जो भी उसके पासबुक में नाम है वो नाम आपको डाल देना है। उसके बाद निकनेम उसका डाल देना है। उसके बाद अब जिसको पैसा transfer कर रहे हैं उसका अकाउंट नंबर, फिर से कंफर्म अकाउंट नंबर आपको डाल देना है। उसके बाद दोस्तों I F S C code डालकर नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर अपना पूरा डिटेल यहाँ पे डाल चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं beneficiary name, Nick name, account number, account number, IFSC code. उसके बाद दोस्तों नीचे में देखिए सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस सबमिट के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। सबसे पहले दोस्तों अपना पूरा डिटेल सही से डाल देंगे, सबमिट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको रिव्यू दिखाया जाएगा, आपको यहाँ पर एक बार अच्छे से चेक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे में देखिए कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस कंफर्म के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों सब चीज़ मेरा सही है तो कंफर्म में मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर ओटीपी आएगा, ऑटोमेटिक ओटीपी ले लिया जाएगा। और दोस्तों उसके बाद नीचे में देखिए वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई देगा, वेरीफाई पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पर मेरा ओटीपी ले चुका है, अब दोस्तों मैं वेरीफाई पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों वेरीफाई पे मैंने क्लिक किया, अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक किया। अब दोस्तों बोल रहा है ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालने के लिए, जब भी आप मोबाइल बैंकिंग आप बनाए होंगे तो दोस्तों यहाँ पे ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको बनाने के लिए दिया जाएगा, तो वही ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना होगा। तो अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालकर दोस्तों नीचे में देखिए एक ओके का ऑप्शन दिखाई देगा, तो ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालकर ओके पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका बेनिफिशरी ऐड सक्सेसफुली का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे एक मैसेज, पॉपअप मैसेज आ जाएगा कि आपका बेनिफिशरी ऐड हो गया है सक्सेसफुली। अब दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए नीचे में यस का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको सिंपली यस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर दोस्तों अभी आप पेमेंट करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको तो दोस्तों यहाँ पे इन्फॉर्मेशन का पॉपअप मैसेज आएगा, तो दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए ओके का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका पूरा डिटेल आ जाएगा। अब दोस्तों आपको देखिए छोटा ऐसा एक एरो दिखाई देगा, उस एरो पे आप क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पे पे का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको यहाँ पर पे के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों पे के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको लिमिट सेट करने के लिए बोला जाएगा, तो दोस्तों यहाँ पे आपको पे पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन में ओके पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों ओके पे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे बोला जाएगा कि आप अपना लिमिट सेट कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों यहाँ पे आप पैसा transfer कर सकते हैं। मैंने दोस्तों यहाँ पर पेमेंट मोड में क्या किया है, सबसे पहले I M P S select किया। उसके बाद दोस्तों आप bank of India के मोबाइल बैंकिंग से एक बार में पैसा किसी को आप transfer कर सकते हैं पाँच लाख। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको मैक्सिमम दिया गया है पाँच लाख। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर अपना लिमिट एक दिखा देता हूँ कैसे आपको लिमिट सेट करना है। यहाँ पे दोस्तों मैं अपना एक रुपये यहाँ पे लिमिट सेट कर दिया हूँ, आप इससे ज़्यादा कर सकते हैं, पाँच लाख तक का यहाँ पे लिमिट आप सेट कर सकते हैं। मैं आपको बताने के लिए सिर्फ दिखा रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों मैं अपना एक एक रुपये का लिमिट मैंने डाल दिया। अब दोस्तों नीचे में देखिए सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो सबमिट पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जितना भी लिमिट आप यहाँ पे लगाएंगे उतना ही पैसा मैक्सिमम आप transfer कर सकते हैं। लिमिट सेट करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना है, जो आपके मोबाइल बैंकिंग का ट्रांजैक्शन पासवर्ड वो आपको ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको डाल देना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना है। मैंने अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड डाल दिया। अब सिंपली आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे आपका लिमिट यहाँ पे सेट हो जाएगा। अब दोस्तों जिस बंदे का मैंने बेनिफिशरी ऐड किया इस बंदे को मैं एक रुपया ही मैक्सिमम transfer कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मेरा बेनिफिशरी ऐड हो चुका है।
इसी तरह से अपना बेनिफिशरी ऐड करेंगे। आप जितना ही बेनिफिशरी ऐड करेंगे ऐड कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे सिंपली आपको पे के ऑप्शन दिखाई देगा, तो सिंपली आपको पे पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप पे पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आप सेलेक्ट फ्रॉम अकाउंट पे क्लिक करेंगे और जिस अकाउंट से पैसा transfer करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, उसके बाद सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट पे जैसे क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों जितना भी पैसा transfer करना चाहते हैं वो अमाउंट आपको डालना पड़ेगा। मैंने दोस्तों यहाँ पर एक रुपये का लिमिट सेट किया तो दोस्तों मैं इसको एक ही रुपया यहाँ पे transfer कर सकता हूँ। आप जितना भी अमाउंट यहाँ पे लिमिट आप सेट करेंगे उतना ही अमाउंट आप transfer कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे दोस्तों एक रुपया transfer कर दिया और दोस्तों यहाँ पे आपको रिमार्क में कुछ डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे रिमार्क में डाल देता हूँ, उसके बाद सबमिट पे मैं क्लिक करता हूँ। मैं, मैंने यहाँ पे पूरा चीज़ फिल कर दिया है और दोस्तों यहाँ पे मैं सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों याद रहे जितना भी आप लिमिट सेट करेंगे उतना ही पैसा आप transfer कर सकते हैं मैक्सिमम, ठीक है। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे फिर से आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको ट्रांजैक्शन पासवर्ड डाल देना है। उसके बाद दोस्तों ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालने के बाद आपको सिंपली देखिए ओके का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ओके पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालने के बाद मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों कुछ ही सेकंड में आपका यहाँ पे पैसा transfer हो जाएगा। जिस बंदे को मैं पैसा transfer कर रहा हूँ उसको यहाँ पे पैसा transfer हो जाएगा। यहाँ पे कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा तो आपको थोड़ा वेट करना है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली दिखा दिया है। मैंने दोस्तों जिसको पैसा transfer किया उसको यहाँ पे एक रुपया चला गया। दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से बता देना चाहता हूं कि बेनिफिशरी ऐड करने के बाद आपको लिमिट सेट करना पड़ेगा। जितना मैक्सिमम लिमिट आप सेट करेंगे उतना ही पैसा आप जिसको पैसा transfer करेंगे उतना मैक्सिमम लिमिट आप transfer कर सकते हैं, उससे कम कर सकते हैं। जितने मान लीजिए कि आप दस हज़ार लिमिट सेट किए हैं तो दस हज़ार से ज़्यादा आप पैसा transfer नहीं कर सकते हैं। नौ हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार तक आप पैसा transfer कर सकते हैं। तो इस तरह से आप bank of India के mobile banking से बेनिफिशरी ऐड करके किसी को भी बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा transfer कर सकते हैं। I hope दोस्तों video पसंद आई हो। video पसंद video को लाइक जरूर करें और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल।